नमस्कार दोस्तों, कैसे हैं आप सब? स्वागत है आप सभी का हमारे आज के इस नए Doubt Session में, ठीक है। तो बहुत बच्चों का ये डाउट है, उनके अंदर ये शंका है, ठीक है, कि इलाहाबाद विश्वविद्यालय में पढ़ाई किस मीडियम में होगी। अगर कोई स्टेट बोर्ड का लड़का है, लड़की है, या फिर सीबीएसई बोर्ड का है, सेंट्रल बोर्ड का है, तो उसमें क्या है कि इंग्लिश और हिंदी दो मीडियम होते हैं, तीसरा यहाँ कोई मीडियम होता नहीं, तीसरा होता है बाइलिंगुअल का। हाँ ठीक है। तो बहुत सारे बच्चे ये सोच रहे हैं कि अगर मैंने एंट्रेंस एग्ज़ाम में हिंदी में अगर पेपर कर लिया तो क्या मुझे वहाँ इंग्लिश में क्लास करने को मिलेगा या नहीं मिलेगा। बहुत सारे बच्चे ऐसे सोच रहे हैं कि अगर मैंने इंग्लिश वाला पोर्शन कवर कर लिया एंट्रेंस एग्ज़ाम में तो क्या मैं वहाँ हिंदी वाला क्लास नहीं कर सकता हूँ, ठीक है। तो भाई ऐसा कुछ भी नहीं है, ठीक है। वहाँ पर उससे कोई मतलब नहीं है कि आप हिंदी में अटेम्प्ट करें या इंग्लिश में, ठीक है। बहुत धीरे मैं बोल रहा हूँ, <laughs> हिंदी में करें या इंग्लिश में करें, डजेंट मैटर, ठीक है। आपको जब वहाँ कट ऑफ क्लियर करके यहाँ एडमिशन लेंगे, फिर उसके बाद एक फॉर्म फिल करना होता है, ठीक है। जब आप जाएंगे अपने डिपार्टमेंट में, आपने हिंदी लिया, इंग्लिश लिया, फिजिकल साइंस लिया, जो भी लिया, ठीक है, हिस्ट्री लिया, ज्योग्राफी लिया, आप उस सब डिपार्टमेंट में जाएंगे तो वहाँ पे इनरोलमेंट कराना होगा। इनरोलमेंट में क्या होता है कि आपको वहाँ पे है कि आप हिंदी मीडियम पढ़ना चाहेंगे या इंग्लिश मीडियम पढ़ना चाहेंगे, दो सेक्शन होते हैं, ठीक है। तो जेड सेक्शन में जो क्लासेस चलती हैं वो इंग्लिश मीडियम की चलती हैं, बाकी जो अन्य सेक्शन है, जो अदर सेक्शन है, section A, section B, section C, उसमें जो है हिंदी मीडियम की क्लासेस चलती हैं, ठीक है। तो आप पर, आपको ये डिपेंड करता है कि अगर आप हिंदी मीडियम की क्लासेस करना चाहते हैं तो दूसरे सेक्शन में जाइए, अगर इंग्लिश मीडियम की क्लासेस करना चाहते हैं तो जेड सेक्शन में जाइए। बाइलिंगुअल कहीं कहीं होता है, कहीं कहीं नहीं होता है, ठीक है। वो आपको सर्च करना पड़ेगा किस सेक्शन में बाइलिंगुअल चल रहा है, ठीक है। वहाँ पर कोई ऑप्शन नहीं होता बाइलिंगुअल का। हिंदी और इंग्लिश दो मीडियम होते हैं स्टडी के। आप हिंदी में करना चाहिए तो हिंदी वाले सेक्शन में जाइए, और अंग्रेज़ी में करना है तो अंग्रेज़ी वाले सेक्शन में जाइए, ठीक है। कोई सा भी सब्जेक्ट हो, हर सब्जेक्ट में दो मीडियम होंगे, हिंदी में पढ़ाई होगी और इंग्लिश में होगी। आपको जहाँ मन करे वहाँ जाइए, ठीक है। जब इनरोलमेंट कराएंगे तब आपको वहाँ फिल कर दिया जाएगा सब्जेक्ट अलॉटमेंट में कि हाँ, कि आप जेड सेक्शन के स्टूडेंट हैं, आप इस सेक्शन के स्टूडेंट हैं, आप इस सेक्शन के स्टूडेंट हैं, ठीक है। तो जो लेंगे आपको वही देंगे वो, ठीक है, ज़बरदस्ती नहीं। तो ठीक है, शायद क्लियर हो गया होगा। आप एंट्रेंस एग्ज़ाम का पेपर कैसे भी किसी भी लैंग्वेज में करिए, ठीक है। वहाँ यार लिखना तो होता नहीं है, ठीक है, आपको सिर्फ टिक ही करना है। तो इससे कोई मतलब नहीं है कि आप कौन सा पेपर अटेंड कर रहे हैं, हिंदी या इंग्लिश। आपको कट ऑफ क्लियर करके वहाँ एडमिशन लेना है। अगर एडमिशन हो जाता है फिर आपकी मर्ज़ी है, कुछ भी पढ़िए, ठीक है। तो ठीक है, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। ख्याल रखिए, कोई डाउट हो तो instagram का लिंक होगा डिस्क्रिप्शन बॉक्स में, वहाँ आप अपनी क्वेरी कर सकते हैं, कमेंट सेक्शन में भी कर सकते हैं, ठीक है। पढ़ाई करते रहिए, सारी प्लेलिस्ट को देख डालिए, ठीक है। तो चलिए मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, ठीक है।